यह वीडियो उन्हीं सभी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण होने वाली है जो यह जानना चाह रहे हैं कि परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न आएंगे। तो उन्हीं सभी छात्रों के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है जो भी हमारे बीए के फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट sociology यानी कि समाजशास्त्र है, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में हमने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो कि पिछले सालों में कई बार रिपीटेड है और इस बार आपकी जो परीक्षा होने वाली है कल परसों या जब भी, तो उसके लिए महत्वपूर्ण है। वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको कोई भी फेल नहीं कर सकता, इसकी हम गारंटी दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि लगभग प्रश्न इसी वीडियो से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, क्योंकि ये पूरी की पूरी हार्ड वर्क करके पीडीएफ और model paper, question paper और साथ साथ में इन सभी का मिक्स जो हमने करके एक वीडियो बनाई है उसी में से प्रश्न फंसेंगे, ठीक है। तो चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन पे। तो पहला प्रश्न है कि भैया परिवार को परिभाषित करते हुए उसकी प्रमुख विशेषताएं बताइए। ये बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है पिछले सालों में कि परिवार की परिभाषा दीजिए और परिवार की क्या विशेषताएं होती है। तो चलिए इसका उत्तर जानते हैं। लिखा है कि परिवार यानी कि जिसको इंग्लिश में फैमिली बोलते हैं, तो इसका जो शुरुआत है वो लैटिन एक भाषा है जिसका नाम है फॉर्मुलस, ठीक है, उसी से फैमिली शब्द का शुरुआत हुई है, ठीक है, जो एक ऐसे समूह के लिए प्रयुक्त होता है जिसमें माता पिता, बच्चे, नौकर और दास हों, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे, फैमुलस, ठीक है। साधारण अर्थ में विवाहित जोड़े को परिवार की संज्ञा दी गई है। मतलब अगर आप मान लीजिए कहें कि एक परिवार कौन है, तो जो एक परिवार का मतलब ये हो गया कि जो शादी जिनकी हो गई, मतलब कि जो विवाहित जो जोड़े हो गए, यानी कि हस्बैंड और वाइफ प्लस दिन प्रति जैसे भी जैसे उनके आगे जनरेशन बढ़े, बच्चे हों, ठीक है, तो वो एक फैमिली कहलाएगी, ठीक है। किंतु समाजशास्त्रीय दृष्टि से यह परिवार शब्द का सही उपयोग नहीं है। परिवार में पति पत्नी और बच्चों का होना भी आवश्यक है, ठीक है। तो आप किसे कहेंगे, सिंपल सा उत्तर लिखेंगे कि परिवार को इंग्लिश में हम फैमिली कहते हैं और फैमिली शब्द का जो शुरुआत है ये लैटिन भाषा के फॉर्मुलस शब्द से हुआ है, वर्ड से हुआ है, ठीक है, जिसका मतलब होता है, ठीक है, कि माता पिता, बच्चे और, और नौकर और दास, ठीक है। और सिम और उसके बाद लिखेंगे कि परिवार की जो सिंपल परिभाषा है वो परिवार जिसमें एक पति पत्नी, ठीक है, जिसमें पति पत्नी और उनके बच्चे हों, ठीक है, उसको हम एक परिवार कहेंगे, ठीक है। या फिर आप लिख सकते हैं कि जिसमें पति पत्नी, बच्चे, पापा, आपके बाबा जी, दादाजी हों, उसको हम परिवार कहेंगे, ठीक है। और इसकी परिभाषा हमारे जो विद्वान हैं बहुत सारे, उन्होंने अलग-अलग दी। जैसे एक बहुत ही प्रमुख विद्वान जिनका नाम है मैकाइवर और पेज, इन्होंने परिवार की परिभाषा दी है। इन्होंने कहा कि परिवार वह समूह है, मतलब कि वह ग्रुप का नाम है जो यौन संबंधों पर आश्रित है और इतना छोटा एवं शक्तिशाली है जो संतान के जन्म और पालन पोषण की व्यवस्था करता है, ठीक है। तो मतलब कि परिवार उस समूह का नाम यानी कि उस ग्रुप का नाम है जिसमें मान लीजिए कि फिजिकली जो पति पत्नी आपस में जो उनका इंटरेक्ट होता है, मतलब कि इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है, और उसके बाद उससे बच्चे की उत्पत्ति होती है, संतान होता है और उनका पालन पोषण, ये सब व्यवस्था आती है परिवार के अंतर्गत, ठीक है। ये परिभाषा दी है मैकाइवर एवं पेज जी ने, ठीक है। और अलग-अलग परिभाषा अलग-अलग विद्वानों के अनुसार दी गई है, लेकिन जो मैंने ऊपर परिभाषा बताई वो बहुत ही पॉपुलर और सिंपल सी, आप उतना तैयार कर लेंगे, बाकी आपको जो परिभाषा लगे वो आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो परिवार की परिभाषा लिखेंगे, ठीक है, और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है तो ध्यान रखेंगे, ठीक है, और एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वो प्रश्न आपके अति लघुत्तर, लघुत्तर, दीर्घ उत्तर में किसी में भी पूछा जा सकता है, तो जिस भी प्रश्न का उत्तर पढ़ेंगे थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट प्रश्न भी कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में कि नातेदारी व्यवस्था यानी कि ना, नातेदारी जो सिस्टम होता है, ठीक है, उसकी परिभाषा दीजिए तथा नातेदारी के प्रमुख प्रकार के बारे में बताइए, ठीक है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो नातेदारी का मतलब यही हुआ कि जैसे कि आपके मामा हो गए, मौसा हो गए, आपके जीजा जी हो गए, ठीक है, और आपके मौसा जी हो गए, ठीक है, ये सब आपके क्या हो गए, नातेदारी हो गए, आपके रिश्तेदार हो गए, ठीक है, नातेदारी या फिर रिश्तेदारी वही बात है, ठीक है। तो नातेदारी व्यवस्था एकमात्र ऐसा आधार है जिसके द्वारा व्यक्ति कुछ लोगों को अपना समझकर उनसे अनौपचारिक संबंध स्थापित करता है तथा अपने मानसिक जीवन को स्वस्थ बनाने के अवसर प्राप्त करता है। यही कारण है कि मानव शास्त्र तथा मानव, ठीक है, मानव शास्त्र तथा समाजशास्त्र के अंतर्गत नातेदारी संबंधों के अध्ययन को महत्व प्रदान किया गया है। मान लीजिए कि अगर आपका कोई रिलेशन नहीं है या फिर आपकी कोई नातेदारी रिश्तेदारी नहीं, तो एक तरीके से आप अकेला अपने आप को फील करेंगे कि हमारे कोई आगे है ना पीछे है, ठीक है। तो इसलिए नातेदारी को एक उच्च स्थान दिया गया है और इससे क्या होता है कि इंसान मानसिक रूप से स्ट्रोंग भी रहता है, स्वस्थ भी रहता है, ठीक है। और भाई उसके दिमाग में रहता है कि हम भाई कुछ हमें हो जाएगा या फिर कुछ हम बुलाएंगे तो कोई ना कोई हमारे रिश्तेदार नातेदार आएंगे। तो इस तरीके मानसिक हमारा जो मतलब कि जीवन है वो पूरी तरह स्वस्थ रहता है। और इस कारण से मानव शास्त्र और समाजशास्त्र के अंतर्गत नातेदारी संबंध के अध्ययन को महत्व दिया गया। मतलब कि मानव शास्त्र में और समाजशास्त्र में नातेदारी के बारे में पढ़ना, समझना, ठीक है, अध्ययन करना, ठीक है, उसका महत्व दिया गया है, ठीक है। और इसकी नातेदारी व्यवस्था का अर्थ परिभाषा यहाँ पर प्रस्तुत है कि समाज में कोई भी व्यक्ति अकेला रहकर जीवन नहीं व्यतीत कर सकता। ये आप सभी को मालूम, जैसे कि हम ही हैं, जैसे कि मान लीजिए हमारे ना तो मामा हो, ना तो हमारे मौसा हो, ना तो हमारे जीजा हो, ना तो हमारे फूफा हो, ना तो हमारे कोई रिलेशन ना हो, तो आपका क्या जीवन ऐसा लगेगा कि हम अकेला आपको फील होगा और आप कुछ दिन तक ही जीवित रहेंगे। फिर लगेगा कि ऐसा लग, ऐसा लगेगा कि ए, जीवन बेकार है, ठीक है। तो समाज में अगर आप रह रहे हैं तो वो व्यक्ति अकेला रहकर जीवन नहीं व्यतीत कर सकता है, बिल्कुल सत्य है। और उसकी कहीं ना कहीं रिश्तेदारी नातेदारी होती है, तभी वो दिन प्रतिदिन आगे मानसिक रूप से स्वस्थ रहता है और प्लस उसके दिमाग में ये कभी थॉट नहीं आता कि हमें कुछ हो गया तो कोई को, कोई तो कोई ना आएगा रिश्तेदार नातेदारी में, ठीक है। तो व्यक्ति जन्म से लेकर मृत्यु तक ऐसे बहुत से व्यक्तियों से घिरा रहता है, मतलब जब से जन्म होता है और मृत्यु तक बहुत सारे उसके रिलेशन होते, बहुत सारे व्यक्ति होते जिनको वो जानता है, ठीक है। तो उन्हीं से घिरा रहता है जिनके बीच उसकी विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति भी होती है, मतलब जिस जो भी उसकी ज़रूरत ज़रूरत रहती है व्यक्ति की। तो इन व्यक्तियों में सबसे अधिक महत्वपूर्ण व्यक्ति वो होते हैं जो विवाह अथवा रक्त संबंधी होते हैं। मतलब कि रक्त संबंधी और विवाह संबंधी का मतलब ये हुआ कि जैसे कि हमारी सिस्टर हैं, ठीक है, या फिर हमारी बुआ है, उनका उनकी शादी कर दी गई, ठीक है, तो वो क्या एक विवाह संबंधी या फिर रक्त का संबंध भी इस ऐसा ही होता है, ठीक है, क्योंकि हमारी भाई बुआ जाएँगे फिर हमारी बहन जाएगी, कहीं शादी होगी, ठीक है, तो क्या होगा भाई, रक्त का संबंध तो है एक तरीके से, भाई जो अंदर उनके ब्लड बह रहा है वो हमारे बहन के अंदर बह रहा है, तो हमारे अंदर बह रहा है, ठीक है। तो वही होता है कि इनका जो विवाह अथवा रक्त संबंधी होते, विवाह और रक्त से संबंधित सभी व्यक्तियों से भी हमारे संबंध समान प्रकृति के नहीं होते। कुछ व्यक्तियों से हमारी निकटता अधिक होती है, जबकि कुछ व्यक्तियों से ये संबंध कम घनिष्ठ घनिष्ठ होता है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में हम आपको बता रहे हैं, ध्यान से सुन लीजिए। जैसे कि आपके मामा है, बहुत लोगों के अलग-अलग भाई रिलेशन है, जैसे कि आपके मामा है, ठीक है, तो आपसे और आपके मामा के यहाँ पे बहुत घनिष्ठता रहेगी, ठीक है, ओके, बहुत घनिष्ठता रहेगी और बहुत ज़्यादा उनसे आना जाना, हर चीज़ बातें शेयर करना, सुख दुख में एकदम पूरी तरह तत्पर रहना। वहीं पर मामा की अगर बेटी हुई है और उसकी जहाँ पर शादी हुई है, ठीक है, वहाँ पर आप जाएँगे तो उतना आपको अच्छा नहीं लगेगा और ना ही आपको उतना आने जाने में अच्छा लगेगा, ना उनसे हर चीज़ बात शेयर करने में अच्छी लगेगी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, मामा के यहाँ पे घनिष्ठता हो गई। या फिर आपकी, ठीक है, आपकी शादी हो गई है तो आपके ससुराल से आपकी बहुत ही घनिष्ठता हो जाती है। ये कुछ रिलेशन होते हैं जिनसे संबंध बहुत ही घनिष्ठ यानी कि बहुत ही स्ट्रोंग रहता है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे नातेदारी और नातेदारी व्यवस्था के बारे में। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसकी भी परिभाषा अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग दी है, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और ये पीडीएफ हम आपको देने वाले हैं, कोई हमने अपने लिए मतलब कि हम खुद के लिए नहीं, ये आप सभी के लिए मैंने तैयार की है ताकि आप कुल मिला के अच्छे से पढ़ें, अच्छे से एग्जाम दें, अच्छा से टॉप करके लाएँ। यूट्यूब पर कोई ऐसा नहीं होगा, शायद कोई होगा जो एक दो मान लीजिए वीडियो की एक दो सब्जेक्ट की आपको पीडीएफ दे दे, बाकी कोई है नहीं जो आपको पीडीएफ देगा, ठीक है। हम ही देते हैं क्वेश्चन और आंसर दोनों के पीडीएफ। क्वेश्चन की पीडीएफ तो सब दे देते हैं, हम भी देते थे पहले, लेकिन हमने सोचा कि भाई अब आंसर कहाँ छात्र ढूँढने ढूँढने जाएँगे, तो हमने सोचा आंसर भी आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया जाए, तो आंसर भी हम आपको बताते हैं और उसका क्वेश्चन भी, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है कि विवाह की परिभाषा, विवाह की परिभाषा भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में आ चुका है। विवाह की परिभाषा दीजिए तथा विवाह का उद्देश्य क्यों लोग शादी करते हैं, तो इसके बारे में भी थोड़ा परिचय ले लेते हैं, ठीक है। तो विवाह एक सामाजिक संस्था है, मतलब कि अगर आप किसी समाज में रह रहे हैं, जिस भी आप समाज में रह रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पर भाई आप एक उम्र हो गई आपकी, ठीक है, तो आपको शादी करना ही करना पड़ेगा, ठीक है। करने का मतलब ये कि ज़बरदस्ती नहीं है भाई, जो समाज का नियम कानून है वो कहता है कि अगर आप एक आ, आ, मतलब कि एक मैच्योर हो गए हैं और आप शादी की उम्र हो गई है जो आपकी होती है बाईस से तेईस के बाद, ठीक है, वो हो गई है, तो आपको शादी करना एक मैंडेटरी होता है, ज़रूरी होता है, ठीक है, एक प्रथा होती है, ठीक है। जैसे कि आप पानी नहीं पियेंगे तो आप कितने दिन तक जीवित रहेंगे, ठीक है। हालाँकि पानी से और शादी से कोई लेना देना नहीं, पानी मान मान लीजिए आदमी दो चार छः दिन दस दिन नहीं पिएगा तो शायद मर जाएगा, लेकिन विवाह अगर साल दो साल चार साल लेट भी करेगा तो कुछ नहीं होगा। लेकिन मैं एग्जाम्पल बेसिक सा दे रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ ना कुछ चीज़ें जो होती हैं वो ज़रूरी होती हैं, ठीक है, जो कि आपको समाज में रहकर उसको अपनाना ही पड़ता है। तो शादी एक संस्था है जो कि आपको अपनाना पड़ता है, जिसके माध्यम से व्यक्ति अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। शादी के बाद जो उसकी आवश्यकताएँ होती हैं उसकी पूर्ति भी होती है। मानव के विभिन्न प्राणी शास्त्रीय आवश्यकताओं में यौन संतुष्ट एक आधारभूत आवश्यकता है। मतलब शादी के बाद यौन जो संतुष्टि है, ठीक है, जो फिजिकल होते हैं हस्बैंड वाइफ, ठीक है, आप लोग समझदार हैं, तो वो एक जो संतुष्टि मतलब कि जब फिजिकल होते हैं तो संतुष्टि ए, मिलती वो एक बहुत बड़ी आवश्यकता है, ठीक है, ठीक है। तो इसलिए बताया गया है कि शादी बहुत ही ज़रूरी और एक बहुत ही ज़रूरी आवश्यक चीज़ है, ठीक है, आवश्यकता होती है हर इंसान को, ठीक है। जैसे कि इंसान चाहता है भाई हम बाइक ले लें तो हम आने जाने में आसान रहेगा, और उसी तरह एक आवश्यकता रहती है कि भाई शादी हो जाए जिससे यौन संतुष्टि मिले। जो आजकल के लड़के बहुत सारे आप लोग जानते हैं, लड़कियों चाहे लड़का हो, हर लोग लोग कर कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में हैं, ठीक है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला आप लोग समझदार हैं, ठीक है। मानव के अतिरिक्त अन्य प्राणियों की यौन इच्छाओं की पूर्ति का आधार, ठीक है, अंशतः भी सामाजिक एवं सांस्कृतिक है, यानी कि सिर्फ मनुष्य की ही नहीं बल्कि अन्य प्राणी, चाहे वो जानवर हो, चाहे वो कुत्ता हो, चाहे बिल्ली हो, चाहे भैंस हो, चाहे गाय हो, चाहे शेर हो, चाहे जो भी पशु पक्षी हैं, ठीक है, सभी की यौन इच्छाएँ होती हैं और उनको पूर्ति करने के लिए वो अपना हर कदम उठाने के लिए, हर कदम उठाने के लिए तैयार रहते हैं, ठीक है। और ये सामाजिक एवं सांस्कृतिक के अंतर्गत आता है, लीगली वो भी, ये नहीं कि किसी को भगा ले जाओ, किसी ज़बरदस्ती करो, तो ये नहीं वाला, ठीक है। जो कल्चर है, रीति रिवाज है, वो सिस्टम से, समाज के नियम कानून से किया जाए, तभी वो एक सामाजिक और सांस्कृतिक चीज़ कहलाएगी। यौन इच्छाओं की संतुष्टि ने ही विवाह, परिवार तथा नातेदारी संस्थाओं को जन्म दिया है, ठीक है। यौन इच्छाओं की जब पूर्ति हो जाती है तभी क्या होता है, वहाँ पर भाई इसी की सं, मतलब यौन इच्छाओं की संतुष्टि के लिए लोग विवाह करते हैं, ठीक है। फिर विवाह के बाद परिवार होता है, फिर वहीं से नातेदारी बढ़ने लगती है, तो वहीं से ये सारी संस्थाएं, नातेदारी, विवाह और ये परिवार सब जन्म दे देता है, ठीक है, यानी कि वहीं से शुरुआत होती है। परिवार के बाहर भी यौन संबंध संभव है, किंतु समाज इसे मान्यता नहीं देता है। तो आप लोग जानते हैं, जिसको आप लोग बोलते हैं ना कि शादी से पहले, शादी से पहले जो लोग रिलेशनशिप में रहते हैं, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड या फिर किसी से चक्कर चलता है उनको जो आप लोग बोलते हैं, तो ये भी यौन संबंध संभव है, लोग करते भी हैं, शादी से पहले करते नहीं हैं, एक दूसरे से फिजिकल होते नहीं हैं। तो क्या होता है ना कि ये जबकि जो समाज है ये इसको मान्यता नहीं देता है, ठीक है। शादी कर लीजिए, उसके बाद आप अपना जीवन व्यतीत करिए सुख में, जैसे भी यौन संबंध जितना भी जो हो सके वो करिए, लेकिन शादी से पहले नहीं, ये कहने का मतलब है। इसी तरह पूरा आप लोग अगर ये प्रश्न आता है, हमेशा आता है, और आप इसी तरह उत्तर लिखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, अलग-अलग विद्वानों के अनुसार अलग-अलग परिभाषा दी गई है, आप पढ़ लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। बेसिक परिचय हमने दे दिया। विवाह के उद्देश्य कुछ आपको अगर प्रश्न आ गया तो आप हेडिंग लिखेंगे कि विवाह के प्रमुख उद्देश्य, तो नंबर एक पे लिखेंगे यौन इच्छाओं की पूर्ति पहला उद्देश्य, दूसरा परिवार की स्थापना होती है भाई विवाह के बाद, ठीक है। उसके बाद वैध संतानों की उत्पत्ति होती है, नैतिक गुणों का विकास होता है, मतलब नियम कानून से जो होना चाहिए, ठीक है। और अगला है धार्मिक तथा सामाजिक उद्देश्य की जो पूर्ति, भाई धर्म भी कहता है, समाज भी कहता है, ठीक है, कि शादी जरूरी है, तो ये भी एक तरीके से उद्देश्य की पूर्ति होती है जब शादी कर लेता है इंसान। तो इस तरह आपको उत्तर लिखना है और हर उद्देश्य के अंतर्गत उसके बारे में थोड़ा डिटेल में दिया गया है जो कि आपको पढ़ना है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसे बना बना भी लिख, लिख सकते हैं, तब भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न शिक्षा से जुड़ा है कि शिक्षा की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। आदिम एवं आधुनिक समाज में शिक्षा की व्यवस्था की व्याख्या कीजिए। ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे। मनुष्य का जो जन्म होता है, ठीक है, तो मनुष्य का जन्म एक जैविक प्राणी के रूप में होता है। कैसा होता है? जैविक प्राणी के रूप में होता है, किंतु वह शीघ्र ही एक सामाजिक प्राणी नहीं बन जाता। मतलब जब जन्म होता है तो तुरंत नहीं कि भैया वो खड़ा हो गया और तुरंत उसको इंग्लिश की बुक दे दी, हिंदी की बुक दे दी और उसको कॉपी पेन पकड़ा दिया और लिखना चालू कर दिया, ठीक है। तुरंत तो होता नहीं, इंसान पैदा होने के बाद तुरंत तो ये होता नहीं, ना चलने लगता, ना कॉपी पेन पकड़ा दो, ना वो पढ़ने जाने लगता है। तो इसमें भी शीघ्र नहीं होता, धीरे धीरे वो स्टेप बाय स्टेप बढ़ता है। तो वही कह रहा है कि किंतु वह शीघ्र ही एक सामाजिक प्राणी नहीं बन जाता है। मानव द्वारा आदिकाल से ही ज्ञान का संचय किया जाता, आज से नहीं, आदिकाल से, बहुत से हजारों लाखों साल पहले से, ठीक है। प्रत्येक नई पीढ़ी को पुरानी पीढ़ी द्वारा कुछ ज्ञान संचय, सामाजिक विरासत प्राप्त होती है, ठीक है। जैसे कि मैं आपकी जानकारी के बता दूं, जैसे कि हम मैं आपको बता दूं, मेरा नाम संदीप मौर्य है, ठीक है। तो हमारे यहाँ क्या होता है, मौर्य लोग क्या करते हैं आप लोगों को मालूम है कि सब्जी उगाने का काम करते हैं, ठीक है। तो हमारे जो बाबा जी थे वो भी सब्जी उगाते थे, ठीक है। उसके बाद पिताजी भी हमारे सब्जी उगाते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गई, ये कुछ चीज़ें जो ज्ञान होती हैं, कुछ चीज़ें जो आपको आपके पीढ़ी से आपके अंदर संचय होती है जो कि आपको विरासत में मिलती है, ठीक है। जैसे हमारे बाबा जी भैया सब्जी उगाते थे तो हमारे पिताजी भी उगाते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये पुरानी पीढ़ी से कुछ चीज़ें और कुछ ज्ञान और कुछ चीज़ विरासत में प्राप्त होती है। जैसे हमारे बाबा जी से हमारे पिताजी को विरासत में यही प्राप्त हुआ कि भैया उन्होंने, वो भी ऐसे ही खेती बाड़ी करते थे, ये भी ऐसी खेती बाड़ी करते हैं, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल बहुत ही सटीक बैठा, आई होप, ठीक है। उसके बाद अगला पॉइंट लिखेंगे कि मानव की प्रत्येक पीढ़ी में सीखने की प्रक्रिया की सहायता से और हस्तांतरण द्वारा ज्ञान की वृद्धि की होती है, ठीक है, या फिर होती गई है। मतलब कि जैसे भी जैसे भी पीढ़ी बढ़ती है वैसे वैसे उसकी नॉलेज, उसका ज्ञान, उसकी जो सोचने समझने की, ठीक है, जो क्षमता होती है वो भिन्न होती है, वो बढ़ती है, ठीक है। ज़्यादातर ज्ञान की यह परम, ठीक है, परंपरात्मक श्रृंखला ही शिक्षा है जिसके माध्यम से मनुष्य अपनी मानसिक, आध्यात्मिक, ठीक है, आध्यात्मिक और सामाजिक प्रगति की है। शिक्षा ने ही मानव को पशु स्तर से ऊंचा उठाया है। भाई शिक्षा की वजह से पशु का मतलब यहाँ पर समझ रहे हैं, पहले इंसान क्या था, मान इंसान की उत्पत्ति कहाँ से हुई, बंदरों से हुई। तो पहले क्या था, इंसान बंदर यानी कि पशु था, ठीक है। तो उसका दिन प्रतिदिन बढ़ता गया और उसका स्तर जो है ऊंचा उठता गया, आज वो मनुष्य हो गया। तो कहाँ से पॉसिबल हो रहा हो पाया, शिक्षा से ही तो हो पाया, एक तरीके से बोल सकते हैं। तो डेवलपमेंट होता गया, विकास होता गया, तो धीरे धीरे इंसान, ठीक है, कहाँ से कहाँ पहुँच गया, मतलब कि बंदर से मनुष्य बन गया। और श्रेष्ठ सांस्कृतिक प्रणाली, ठीक है, प्राणी बनाया, ठीक है, श्रेष्ठ सांस्कृतिक प्राणी बनाया। चीनी संत कन्फ्यूशियस ने कहा था कि अज्ञानता एक ऐसी रात्रि के समान है जिसमें न न चांद है न तारे। <laughs> तो इस प्रकार आप समझ लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जा चुका है, ध्यान रखेंगे। धर्म से जुड़ा भी एक आध क्वेश्चन परीक्षा में फंस जाता है, इसको भी ध्यान रखेंगे। ओके, देखिए अब हमने यहाँ पर क्या किया, अब हमने यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन थे उसके बारे में एक्सप्लेनेशन दी, उसके बारे में बताया, लेकिन अब वीडियो लंबी ना हो इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्ट कराने जा रहे हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन और उत्तर, ठीक है, यानी कि प्रश्न और उत्तर दोनों हम आपको सिलेक्ट कराने जा रहे हैं। तो आप लोग को जो जो मैं प्रश्न बताऊंगा उनको खास करके तैयार करके जाएंगे, क्योंकि समय है नहीं ज़्यादा, आप लोग को पीडीएफ भी देना है और कैसे देना है ये भी हम आपको बता रहे हैं। तो वीडियो को पहले देख लीजिए कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, ठीक है। पहला ये धर्म, ये भी प्रश्न कई बार आ चुका है, इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। राज्य और समाज में अंतर, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में पूछा चुका है, एक बार नहीं कई बार आ चुका है। पहले तो मैं आपको बता दूं, समाज की परिभाषा तैयार कर लेना है, ठीक है, समाजशास्त्र की परिभाषा तैयार कर लेना है, ठीक है, समाज की विशेषताएं प्लस समाजशास्त्र की विशेषताएं, ठीक है, इन दोनों में डिफरेंस ये भी तैयार कर लेना, पॉपुलर क्वेश्चन परीक्षा में फंसता हमेशा है। उसके बाद संस्कृत यानी जो कल्चर होता है, ये की परिभाषा प्लस इसकी विशेषताएं, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है भी, अति लघु उत्तर में ज़्यादा आता है, ठीक है। सांस्कृतिकरण की अवधारणा की व्याख्या कीजिए, ये प्रश्न आपको लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय में ज़्यादा देखने को मिलता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके।
अब आ जाएंगे सामाजिक प्रक्रिया की अवधारणा, ये भी क्वेश्चन हमेशा नहीं रिपीट होता, कभी कदार होता, लेकिन जब आता है तो ये लघु उत्तरीय फिर दीर्घ उत्तरीय में आता है, ठीक है, अति लघु उत्तरीय में बहुत कम आता है। ओके, संघर्ष और प्रतिस्पर्धा, ये भी दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन आपको अति लघु उत्तरीय में शायद कभी नहीं देखने को मिलेंगे, लघु उत्तरीय में फिर दीर्घ उत्तरीय में देखने को मिलेंगे, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन है सामाजिक संरचना की अवधारणा, ये भी क्वेश्चन आपको लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय में ही देखने को मिलेगा, कभी कदार चाहे अति लघु उत्तरीय में आए, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। सामाजिक संरचना पर जुड़ा आपको तैयार कर लेना है, उत्तर आपके समस्त है, ध्यान दे लीजिए, ठीक है। और हमारे पास समय है इसलिए हम आपको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, जो जो क्वेश्चन पॉसिबल हो पाए मैंने उसको एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। सामाजिक स्तरीकरण, ये भी आपको लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय में ज़्यादातर देखने को मिलता है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, पक्का फंस जाएगा, ध्यान दीजिए, इसको तुरंत नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट आने की उम्मीद है, ठीक है, सामाजिक स्तरीकरण। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सामाजिक गतिशीलता से आप क्या समझते हैं, इसके प्रकार बताइए। ये भी हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला क्वेश्चन परीक्षा में कई बार फंस चुका है और इस बार भी आपकी परीक्षा होने वाली है तो उसमें फंसेगा, श्योर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ओके ओके, क्वेश्चन पॉपुलर है जो कि कई बार आ चुका है, ये भी समाजशास्त्र, मानव शास्त्र तथा राजनीतिक शास्त्र के बीच संबंध बताइए, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और समाज की परिभाषा, समाज की विशेषताएं, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आ जाए समुदाय, ये सब क्वेश्चन आपको अति लघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। समुदाय वाला, ये नीचे समुदाय की विशेषताएं, संस्था, ये भी अति लघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है, अति लघु उत्तर में। उसके संस्था की विशेषताएं, समिति, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है, एसोसिएशन जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। तो इन सभी की परिभाषा प्लस इनकी विशेषताएं आपको तैयार कर लेना है। इस वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चन हैं और ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको Telegram, व्हाट्सअप दोनों पे प्रोवाइड करा देंगे, जो लोग हमें मैसेज करेंगे। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। जो जो मैंने आपको खास करके बताया उनको ज़रूर तैयार करना है, बाकी आप जो अन्य क्वेश्चन उनको इग्नोर कर सकते हैं, जो जो मैंने आपको बताया उनको तो आपको ज़रूर पढ़ना है, ठीक है, बाकी आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। सामाजिक गतिशीलता मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार परीक्षा में भी पूछा जा चुका है, ठीक है, इसको भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ओके, और जो जो मैंने बताया इनको आपको ज़रूर फोकस करना है। फिलहाल इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे क्योंकि समय ज़्यादा है नहीं आपके पास, हमारे पास भी, इसलिए जो जो मैंने प्रश्न बताया इनको ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, जो लोग हमें मैसेज करेंगे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है Telegram व्हाट्सएप पर। और model paper हमें भेज दीजिएगा, जब आपकी परीक्षा हो जाएगी तो आपको हमें question paper भेज दीजिएगा, ठीक है। जय हिंद।